नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Aryan Tech में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि फ़ोन की प्रॉब्लम जो होती है, जैसे हीट करने लगता है, पुराना हो जाता है फ़ोन या न्यू फ़ोन होते हैं जिनमें भी ये प्रॉब्लम होती है, हीटिंग की प्रॉब्लम क्यों आती है, आखिर फ़ोन गर्म क्यों करने लगता है, आखिर रखा भी है, जैसे हमने रखा है और फिर भी हीट करने लगता है, तो ये क्यों करने लगता है। तो फ्रेंड्स, ऐसी हम तीन गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से हमारा फ़ोन हीट करने लगता है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम यही बताने वाले हैं और आपको ये स्टेप बाय स्टेप अपने फ़ोन में अप्लाई करनी है। तो फ्रेंड्स, आप अगर स्किप करके वीडियो देख लेते हैं तो आपको ये नहीं समझ में आएगा कि कैसे क्या करना है अपनी ये ट्रिक्स अप्लाई, और तीनों ट्रिक्स एक साथ अप्लाई करनी है। फर्स्ट सोल्यूशन है फ्रेंड्स इस, इस प्रॉब्लम का कि आपको कभी भी अपने फ़ोन की ब्राइटनेस कभी भी हाई नहीं रखनी है। इससे क्या होता है कि हमें नहीं नीड है फिर भी हाई है तो इससे फ़ोन हीट करने लगता है और बैटरी भी ज़्यादा यूज होती है, ये नहीं रखना है। और इसी में की एक और प्रॉब्लम है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में आपको देखना है डिस्प्ले कहाँ है आपका, डिस्प्ले ब्राइटनेस। डिस्प्ले ब्राइटनेस में आपको इसको ऑटो कभी भी नहीं रखना है, जैसे कि ये बटन दे रखा है ऑटो ब्राइटनेस वाला, तो ये आपको ऑन नहीं रखना है, इसको हमेशा ऑफ रखना है क्योंकि हमें नीड नहीं है, हम अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर लेंगे। ओके, तो ये फर्स्ट सोल्यूशन इस प्रॉब्लम का ये हो गया। और सेकेंड सोल्यूशन है, हम आपको बताना चाहते हैं, जैसे कि आप कोई सा भी ऐप इस्तेमाल कर रहे हैं, अब उसको आप डिलीट कर देते हैं, तो पहले आपको डिलीट नहीं करना है। डिलीट करने से पहले आपको उसके ऐसे जैसे टच किया स्क्रीन में, जैसे कोई भी ऐप आप डिलीट कर रहे हैं, तो आपको उसे इन ऐप इन्फो में जाना है। ऐप इन्फो में जाने के बाद में आपको उसे जो देखा हुआ बैकग्राउंड में जो चल रहा होता है उसे फोर्स स्टॉप कर देना है। तो जब फोर्स स्टॉप करने के बाद में जो बैकग्राउंड में उसका डेटा होता है वो क्लियर हो जाता है। डेटा क्लियर करने के बाद में आपको फिर बैक जाना है, तब उसके बाद उसको ऐप को अनइंस्टॉल करना है। इससे क्या होगा, जो जैसे कि आप क्या करते हैं फ्रेंड्स कि पहले आप जो नहीं यूज होता है आपका ऐप तो आप उसे डिलीट कर देते हैं और बैकग्राउंड में वो अपना कुछ डेटा छोड़ जाता है। इससे क्या होती है, रैम ज़्यादा फुल होती जाती है, आपको पता नहीं चलता, ये बैकग्राउंड में चलता रहता है और आपको ये भी प्रॉब्लम होती है। तो फ्रेंड्स, लास्ट और थर्ड इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, हम वो आपको बताने वाले हैं।
थर्ड सोल्यूशन ये है फ्रेंड्स कि आपने क्या किया, सारा दिन फ़ोन को यूज़ किया, यूज़ करने के बाद में रात हुई, रात को आपने चार्जिंग में लगा दिया और चार्जिंग लगाने के बाद में सारी रात तो चार्जिंग में रहा, तो 90 परसेंट क्या वो 100 परसेंट से ज़्यादा चार्ज हो जाता है। तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना, ये आपके फ़ोन के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होने हो जाता है। आपको 95 परसेंट तक ही चार्ज करना है बस, उसके अलावा एक्स्ट्रा नहीं चार्ज करना है। आप ऐसा करके देखिए, फिर आपका फ़ोन बहुत ही आराम से और यूज़ अच्छे से चलेगा। तो फ्रेंड्स, ये आज का वीडियो बहुत ही आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद।